हेलो मित्रों, UPssscclasses में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज मैं पर्यावरण अध्ययन, जो कि ctet की परीक्षा आपकी जुलाई में होने वाली है, उस परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण Top-30 प्रश्न लेकर आया हूं। तो चलिए मित्रों, इस तीस, तीस प्रश्नों को देख लेते हैं। इसमें से आपकी परीक्षा में प्रश्न जरूर से जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है, यह कथन किसने कहा है? आपके सामने चार ऑप्शन है। ए फिटिंग है, चार्ल्स डार्विन है, लैमार्क है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो होगा मित्रों होगा ए, ए फिटिंग। ए फिटिंग ने जो है जीवों के पारिस्थितिक कारकों का योग पर्यावरण है कहा है। चलिए प्रश्न नंबर टू है कि अधोलिखित में भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है, कौन सा नहीं है? तो भौतिक वातावरण का तत्व जो है ऑप्शन डी नहीं है, यानी बस्तियां नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सतत व स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है? तो सतत व स्थायी विकास जो है मित्रों नियतवादी अवधारणा से संबंध रखता है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार है कि वर्तमान समय में वन्य क्षेत्र उसे कहा जाता जा सकता है जहां प्रकृति में मानव क्रियाओं द्वारा परिवर्तन हुआ है। कितना प्रतिशत परिवर्तन हुआ है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा मित्रों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पचास प्रतिशत से कम। प्रश्न नंबर पांच, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन थे? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, आप लोग खुद से भी चेक करते रहिए। और अगर चैनल पे नए हैं upssscclasses को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वहाँ सबसे पहले आपको मिले। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कार्ल रिटर। प्रश्न नंबर छः, संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष दो हज़ार दो में किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। तो इसका राइट आंसर होगा छह का ए, सतत विकास का। प्रश्न नंबर सात, विश्व पर्यावरण दिवस कौन सी तारीख को मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, लगभग सभी परीक्षाओं जितनी बार परीक्षा हुआ सब में पूछा गया है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट है, पांच जून को।
नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है कि निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा नहीं है? तो क्या नहीं है मित्रों? तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी, गरीबी कम करना। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ है कि पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर्गत क्षेत्रफल होना चाहिए। कितना होना चाहिए? तो लगभग मित्रों तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस कह रहा है कि पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। तो पेड़ पौधे मित्रों किसका अवशोषण करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड का, और कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करके ऑक्सीजन उत्सर्जित करते हैं, जिससे मनुष्य जो है सभी जीव जंतु सांस लेते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह, किसी क्षेत्र में पेड़ों के उगाने के लिए अपेक्षित न्यूनतम तापमान है, कितना तापमान होना चाहिए? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चार डिग्री सेल्सियस। प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह कह रहा है कि भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारत में वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। प्रश्न नंबर तेरह है कि भारत में अधिकतम वनाच्छादन क्षेत्र कौन सा है? प्रश्न नंबर तेरह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो तेरह का राइट आंसर है ऑप्शन ए, आरक्षित वन। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा मित्रों। प्रश्न नंबर चौदह है कि निम्न में से किसको हरा सोना कहते हैं? निम्न में से किसको हरा सोना कहते हैं? तो ये ऑप्शन बी बिल्कुल राइट होगा, वन को कहते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह, भारत में अधिकांश वन संपदा का मालिक कौन है? भारत में अधिकांश वन संपदा का मालिक कौन होता है? तो इसका ऑप्शन है सी राइट है, राज्य। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, वन महोत्सव किससे संबंधित है? वन महोत्सव किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पेड़ लगाना से। प्रश्न नंबर सत्रह है कि सोपान कृषि कहाँ की जाती है? तो सोपान कृषि पहाड़ों पर की जाती है, पहाड़ों के ढलान पर की जाती है।
प्रश्न नंबर अट्ठारह है कि प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है। तो प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण क्या नहीं है? ऑप्शन डी राइट है, इमारतें। प्राकृतिक संसाधन का इमारतें जो है संसाधन नहीं है। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि प्राकृतिक संसाधनों के नष्ट होने का सुमेल कारण नहीं है। क्या नहीं है? प्रश्न नंबर उन्नीस बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसका राइट आंसर है बी, भूकंप। प्रश्न नंबर बीस है कि पर्यावरण की मूलभूत संकल्पना नहीं है। पर्यावरण की मूलभूत संकल्पना नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है बी, जनसंख्या वृद्धि। प्रश्न नंबर इक्कीस बहुत ही महत्वपूर्ण है कि तथ्यात्मक पर्यावरण में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? इक्कीस का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी शामिल है ये। प्रश्न नंबर बाईस, पर्यावरण को ऊर्जा प्राप्त होती है, किससे प्राप्त होती है? तो पर्यावरण को ऊर्जा राइट आंसर होगा डी, सूर्य से प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर तेईस, प्रश्न नंबर तेईस है कि नगरों में पर्यावरण असंतुलन होता है। तो नगरों में पर्यावरण असंतुलन मित्रों उपरोक्त डी होगा इसका राइट आंसर, उपरोक्त तीनों से, मल निकासी से, आवासीय समस्या से, जलाऊ लकड़ी से। प्रश्न नंबर चौबीस, प्रश्न नंबर चौबीस है कि पर्यावरण ह्रास का पर्यायवाची है। तो पर्यावरण ह्रास का पर्यायवाची उपरोक्त तीनों होगा, मतलब पर्यावरण अवनयन, पर्यावरण निम्नीकरण, पर्यावरण अपकर्षण। चौबीस का राइट आंसर होगा डी। प्रश्न नंबर पच्चीस है कि मरुस्थलीकरण में पर्यावरण होता है। तो मरुस्थल में पर्यावरण जो है मित्रों असंतुलित होता है, राइट ऑप्शन होगा ए। छब्बीस, नगरीकरण का पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उपरोक्त तीनों प्रभाव जो पड़ता है मित्रों, राइट आंसर होगा डी, मतलब जल प्रदूषण भी होगा, वायु प्रदूषण भी होगा और ध्वनि प्रदूषण भी होगा। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, पर्यावरण किससे बनता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, जीवीय घटकों से भी बनता है, भू आकृत घटकों से भी बनता है, अजैव घटकों से भी बनता है। प्रश्न नंबर उनतीस है कि पर्यावरण का प्रत्येक भाग कहलाता है। तो पर्यावरण का प्रत्येक भाग क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी कारक, ऑप्शन बी राइट होगा, बी।
नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर उनतीस। प्रश्न नंबर उनतीस है कि पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है मित्रों? उनतीस का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, बंगलौर में स्थित है। प्रश्न नंबर थर्टी है कि पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन से हैं? पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन से हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा जैविक तथा अजैविक, डी। तो ये रहे मित्रों आपके टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट परीक्षा उपयोगी प्रश्न। आप लोगों को मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching my video.